नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं theindianfever चैनल और मैं आप लोगों से बात कर रहा हूं रवि। मैं आप लोगों को एक कहानी से इस वीडियो को स्टार्ट करना चाहूँगा। अगर आप लोग अपना इन्वेस्टमेंट Fixed deposit और recurring deposit में करना चाहते हैं तो ये वीडियो तो आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है और ख़ास करके इस सिचुएशन से सभी इन्वेस्टर गुजरते हैं जो अगर you know investment में थोड़ी सी प्रैक्टिकल नॉलेज लेकर के आते हैं या फिर थोड़ा सा एक्स्ट्रा सोचते हैं इन्वेस्टमेंट को लेकर के, तो मुझे लगता है कि सारे इन्वेस्टर इस स्थिति से गुजरते हैं। तो मैं दोस्तों जब 20 साल का था, जब मैं कॉलेज के समय में था, तो मुझे पॉकेट मनी मिलती थी जिसमें से मेरे लगभग 500 से 600 रुपये, 800 रुपये, कभी-कभी 1000 रुपये बच जाते थे। तो मैं हमेशा सोचता था कि मैं Fixed deposit करूं या फिर recurring deposit करूं। Recurring deposit करता हूं तो एक फिक्स्ड अमाउंट है वो हर महीने निकल करके जाएगा मेरे अकाउंट से। साथ ही अगर मैं Fixed deposit करता हूं तो मेरी जितनी मर्जी होगी उतने की कर सकता हूं। तो इन दोनों सिचुएशन में मैं काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज था कि आखिर मेरे लिए दोनों में से बेस्ट कौन सा होगा। और जब मैंने एक कैलकुलेशन किया कि अगर मैं Fixed deposit में पाँच सौ रुपये डालता हूँ तो आने वाले तीन साल बाद कितने रुपए वो पाँच सौ रुपये हो जाएंगे। इस तरह से भी मैंने कैलकुलेशन किया है। आप लोग पाँच हज़ार रुपये करते हैं, मैंने पाँच सौ रुपये भी कैलकुलेशन किया है कि आने वाले तीन साल में वो कितना हो जाएगा। अगर मैं FD में या सॉरी अगर मैं RD में इतने पैसे डालता हूँ तो वो कितने रुपए हो जाएंगे। तो मैंने देखा कि FD से अच्छे रिटर्न निकल करके आते हैं, क्योंकि एफडीज़ में आप एक मुश्त इन्वेस्टमेंट डालते हो और एक वो महीने कंपाउंड होता जाता है। तो मुझे FD काफ़ी अच्छा लगा। फिर मैंने FD का इन्वेस्टमेंट स्टार्ट किया और मैंने देखा दोस्तों कि वो इन्वेस्टमेंट बिल्कुल धरा का धरा रह गया। केवल फर्स्ट मंथ ही मैं अपना इन्वेस्टमेंट कर पाया, फिर उसके बाद मेरा Fixed deposit में इन्वेस्टमेंट हो ही नहीं पाया। वो इसलिए नहीं हो पाया क्योंकि मैं जो था वो ये सोच रहा था कि आज चलो मैं कल अपने पैसे को इन्वेस्टमेंट कर दूंगा, क्योंकि मैं सोच रहा था कि आज मेरे पास तीन सौ रुपये हैं तो दो सौ रुपये कहीं से और इकट्ठा करके Fixed deposit पे जा करके बैंक में डिपॉजिट करा दूंगा। लेकिन वो चीज़ें कभी सक्सेस नहीं हुई। और जो मेरा फर्स्ट टाइम का Fixed deposit था पाँच सौ रुपये का, और वो Fixed deposit आज भी है मेरा। और मैं आप लोगों से बताना चाहूँगा दोस्तों कि ये प्लानिंग जो थी ना वो धरी की धरी रह गई मेरी। और फिर मैंने कई सारी क्लासेस ली, कई सारे इन्वेस्टर एडवाइज़र से मिला, बहुत सारे वीडियोस देखे, बहुत सारे कोर्सेज किए, तो बहुत सारे you know personal finance के बारे में मुझे सीखने को मिला। तो उसी को ध्यान में रखते हुए मैं ये वीडियो आप लोगों को दे रहा हूँ, क्योंकि हर शुरुआती इन्वेस्टर Fixed deposit और recurring deposit को लेकर के कंफ्यूज होता है। तो मैंने क्या गलती करी कि मैं अपने ऊपर, यानी कि मेरी मनोशक्ति उतनी अच्छी नहीं थी कि मैं हर महीने एक रिकरिंग Fixed deposit करा सकूं, ठीक है, एक रिकरिंग इन्वेस्टमेंट Fixed deposit के रूप में कर सकूं। मैं हमेशा किसी ना किसी चीज़ में फंस करके उन पैसों को खर्चा कर डालता था। तो यहाँ पे आप लोगों के लिए एक एडवाइस रहेगी कि अगर आप लोग एक रिकरिंग इन्वेस्टमेंट करते हैं, ठीक है, अगर आप लोग रेगुलर पैसा डालना चाहते हैं और आप लोगों की एक फिक्स्ड इनकम है, तो आप लोगों को हमेशा recurring deposit के साथ जाना चाहिए, शुरुआती इन्वेस्टर जो आ रहे हैं।
बाकी जो थोड़े से पैसे कमा चुके हैं, जो अपना इन्वेस्टमेंट कर भी रहे हैं और इन दोनों में कंफ्यूज हैं, तो वो शुरुआत में recurring deposit से अपना स्टार्ट कर सकते हैं। इससे होगा क्या कि आप छोटे से छोटा अमाउंट भी चूज़ करते हैं तो वो आप लोगों का एक रिकरिंग इन्वेस्टमेंट की तरह आप लोगों के recurring deposit में जाता रहेगा। इससे आप लोगों को ज़्यादा टेंशन नहीं रहेगी। हर महीने की जिस भी तारीख को आप चूज़ करते हैं उस समय आपका पैसा कट जाएगा और आपके ऊपर एक थोड़ा सा प्रेशर भी रहेगा कि मुझे इतना पैसा अपने बैंक में रखना है, अपने अकाउंट में रखना है, वरना मेरी RD मिस हो जाएगी। अगर आप लोग Fixed deposit में इस तरह से सोच रहे हैं तो आप लोगों के ऊपर वो टेंशन ज़्यादा नहीं रहती, आप लोग फ्री रहते हैं कि चलो हम अगले महीने इसमें इकट्ठा करके एक्स्ट्रा पैसा डाल देंगे, और फिर यही टलते टलते आप लोगों का जो इन्वेस्टमेंट है वो बेकार हो जाता है। तो सबसे पहले आप लोग यही ध्यान रखें, काफ़ी प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है और इन चीज़ों को दोस्तों भले ही आप लोगों को Fixed deposit में एक बेहतर रिटर्न मिलता हो, लेकिन आप लोगों को अपना इन्वेस्टमेंट recurring deposit से ही स्टार्ट करना चाहिए। अब बात करते हैं जिन लोगों के पास एक काफ़ी यूज अमाउंट हो जाता है, यानी कि जिनके पास लाख रुपए पड़े हैं, दस लाख रुपए पड़े हैं, you know एक करोड़ रुपए पड़े हैं, तो उनको क्या करना चाहिए? तो उनको ऑब्वियसली दोस्तों सबसे पहले तो अपना गोल देखना चाहिए। Recurring deposit, Fixed deposit बाद में देखना चाहिए, पहले तो अपना गोल देखना चाहिए और अपने रिस्क को देखना चाहिए कि वो कितना गोल लेकर के आ रहे हैं और अपने इन्वेस्टमेंट पे कितना रिस्क ले सकते हैं। अगर वो इन दोनों को आइडेंटिफाई कर चुके हैं तो उन लोगों के सामने केवल Fixed deposit या फिर recurring deposit ही नहीं, उनके सामने और भी इन्वेस्टमेंट हैं जहां पे वो अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मैं कभी भी आप लोगों को एडवाइस नहीं करता कि आप लोग Fixed deposit में बहुत सारे पैसे डाल करके रखो। अगर आपको उन पैसों की ज़रूरत नहीं है आने वाले 10 से 15 सालों के लिए, तो आप लोगों के सामने और भी इन्वेस्टमेंट ऑप्शंस हैं, जैसे कि म्यूचुअल फंड हो गए, आप लोगों के सामने और भी सारे सर्टिफिकेट्स के ऑप्शन हैं, और भी गवर्नमेंट स्कीम्स हैं जहां पे आप अपना पैसा डाल करके काफ़ी लंबे समय में अच्छा रिटर्न कमा सकते हो as compare to fixed deposit. ठीक है, आप लोगों के सामने बॉन्ड्स भी हैं, आप लोगों के सामने डेप्ट फंड्स भी हैं जो कि आप लोगों को लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा रिटर्न निकाल करके देंगे। बाकी अगर हम लोग कुछ बात करते हैं फीचर्स की कि अगर आप अपना इन्वेस्टमेंट करने आ रहे हो तो आप हमेशा ध्यान रखो कि जो बैंक्स होते हैं वो पाँच लाख रुपए तक की आपकी गारंटी लेते हैं पैसा, चाहे वो आप लोगों के सेविंग अकाउंट में हो, चाहे recurring deposit में हो या फिर Fixed deposit में, उनमें सभी इंटरेस्ट मिला करके पाँच लाख रुपए की गारंटी होती है जो कि आरबीआई की तरफ से होता है। तो अगर आपका पैसा पाँच लाख रुपए तक है तो वो सुरक्षित है। टैक्स लाइबिलिटीज़ की बात करते हैं तो टैक्स लाइबिलिटीज़ आप लोगों की चालीस हज़ार रुपये तक होती हैं और अगर आप सीनियर सिटीजन हैं तो फिफ्टी थाउजेंड तक की होती है। अगर आप recurring deposit या फिर Fixed deposit या फिर सेविंग अकाउंट, इन तीनों से मिलाकर के ब्याज चालीस हज़ार रुपये तक कमा रहे हैं या फिर उससे ज़्यादा का, तो आप लोगों ने पैन कार्ड दिया है तो दस फीसद का टीडीएस कटेगा, नहीं दिया है तो ट्वेंटी परसेंट का टीडीएस आप लोगों के इंटरेस्ट रेट पे कटेगा। अगर हम लोग प्रीमेच्योर की बात करते हैं, पैसा निकालना चाहते हैं प्रीमेच्योर, तो एक परसेंट पेनाल्टी आप लोगों को देनी पड़ती है, चाहे आप लोगों की RD हो चाहे आपकी Fixed deposit हो। ये अप टू वन परसेंट होती है, आप लोगों के टेनर के अकॉर्डिंग थोड़ा बहुत इधर उधर हो जाता है, परसेंटेज नीचे भी चला जाता है ऊपर भी चला जाता है। बाकी अगर हम लोग बात करते हैं प्रीमेच्योर निकासी की, तो इसमें भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल करता है।
क्योंकि अगर आप दूसरे ऑप्शंस की तरफ जाते हैं, जैसे कि लॉन्ग टर्म्स के और भी ऑप्शन हैं, पब्लिक प्रोविडेंट फंड हैं, आप लोगों की Mutual Funds हैं, और भी ऐसी बहुत सारी स्कीम है जहां पे आप लोगों का पैसा जाता है। तो वहां से अगर आप लोग पैसा निकालते हैं तो as compare to fix deposit और recurring deposit पेनाल्टीज ज़्यादा लगती हैं, ठीक है, और आप लोगों का इन्वेस्टमेंट भी उतना ग्रोथ नहीं कर पाता है। तो हमेशा ध्यान रखिए दोस्तों कि अगर आप लोग Fixed deposit या फिर recurring deposit कर रहे हैं तो शॉर्ट टर्म्स के गोल के लिए ये बेस्ट ऑप्शन साबित हो सकता है, क्योंकि आप लोगों को अपने पैसों की कभी भी ज़रूरत पड़ सकती है। उनको सेविंग अकाउंट में रखने से अच्छा आप उसको Fixed deposit करा दें तो उससे बेहतर रिटर्न आपको निकलेगा एज़ कंपेयर टू सेविंग, ठीक है। तो इस बात का भी आप लोग थोड़ा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट चीज़ की दोस्तों, अगर आप लोग, कई सारे लोग इन्वेस्टमेंट करके टैक्स बचाना चाहते हैं, जैसे कि अपने बच्चे के लिए या फिर अपने पति पत्नी के लिए, तो वो चाहते हैं, वो सोचते हैं कि वो FD करा दिए हैं, RD करा दिए हैं तो उनके टैक्स बच जाएंगे। तो ऐसा नहीं है दोस्तों, हर कंडीशंस में आप लोगों के टैक्सेस नहीं बचते हैं। एक कंडीशंस होती है, जैसे कि अगर आप लोगों ने RD या फिर FD कराई है तो एक टेनर के लिए फिक्स होता है, कुछ स्कीम्स होती हैं, हर इन्वेस्टमेंट पे आप लोगों को टैक्स बचत नहीं होती है। तो अगर आप लोगों ने ये इन्वेस्टमेंट किया है कि अपने बच्चे का इन्वेस्टमेंट दिखा करके, अपने वाइफ का इन्वेस्टमेंट दिखा करके टैक्स बचा सकते हैं, जबकि आप लोगों ने किसी तरह की टैक्स सेविंग, Fixed deposit या फिर recurring deposit पे इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, तो आप लोगों को ये छूट नहीं मिलेगी। और हम लोग अगर बात करते हैं फाइनली कि अगर आप लोग इन्वेस्टमेंट कर रहे हो Fixed deposit में लॉन्ग टर्म के लिए, तो आप लोग हमेशा टैक्स सेविंग एफडीज़ की तरफ ही जाना। आप लोग किसी भी एफडीज़ में इन्वेस्टमेंट मत कर देना। अगर आप लोगों का गोल पाँच साल तक का है तो हमेशा टैक्स सेविंग एफडीज़ को चूज़ कीजिए, वो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं। तो फाइनली दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि आखिर आप लोगों को करना क्या चाहिए, क्या आप लोगों को एफडीज़ करानी चाहिए, क्या आप लोगों को RD करानी चाहिए। तो देखिए, जो भी नए इन्वेस्टर आ रहे हैं, खास करके जो बिगनर्स की बात कर रहा हूँ मैं, अगर वो अपना इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो हमेशा अपना इन्वेस्टमेंट वो RD से स्टार्ट करें। बाकी अगर आप लोगों के पास बल्क पैसा आ गया है, कुछ दिनों के लिए आप उसको रखना चाहते हैं अपने पास या फिर कुछ दिनों के लिए है, तो Fixed deposit करा लीजिए शॉर्ट टर्म की। लेकिन आप लोगों को मैं सजेस्ट करूंगा कि आप लोगों के लिए RD का ऑप्शन बेस्ट है, क्योंकि ये एक रिकरिंग इन्वेस्टमेंट करता जाता है। आप लोगों के अकाउंट से जब पैसे निकल करके जाते हैं और दो तीन महीने में आप लोगों को जो वो रिटर्न देता है, यानी कि जो भी आप लोगों का सौ दो सौ रुपये रिटर्न बना है, तो उससे आप लोगों को चीज़ें समझ में आती हैं, एक पॉजिटिव मोटिवेशन मिलता है कि हाँ, इस तरह से भी हम अपना इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। और दोस्तों, जो मैंने गलती करी थी शुरुआत में ही Fixed deposit करने की सोचा था और मैं जिस तरह से परेशान हुआ, क्योंकि मेरा आज तक वो पाँच सौ रुपये ही इन्वेस्टमेंट हो पाया उस तरह की स्ट्रैटेजी में, तो मैं नहीं चाहता कि आप लोग भी उस तरह की स्ट्रैटेजी में फंसें। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करें, दूसरों के साथ शेयर करें। अगर आप लोग उसी तरह की और वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए आप लोगों का दिन शुभ हो। जय हिंद।